आज हम लोग RANKING में एक अलग टाइप का क्वेश्चन आज सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, जिसमें कुल व्यक्तियों की संख्या दी गई होगी और दो व्यक्तियों की संख्या दी होगी जिनके बीच में कितने व्यक्ति हैं। इस टाइप के क्वेश्चन को हम लोग इजीली सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो आप शुरू से लेकर अंत तक मेरे साथ बने रहिएगा, आपसे इस टाइप के क्वेश्चन इजीली बनने लगेंगे। और इसे आप सॉल्यूशन 40 व्यक्तियों के कतार में, इसमें दिया गया है कि 40 व्यक्ति हैं, बाएँ से दाएँ सिरे तक अगर बात करें तो इसमें कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी है, 40 है। कुल व्यक्तियों की संख्या है 40, जिसमें बोला गया है कि ए बाएँ सिरे से तेरहवें स्थान पे है। मीन्स इस बाएँ सिरे से अगर बात करें तो ए का स्थान, ए का स्थान क्या है, ए का स्थान है तेरहवा। इस बाएँ सिरे से अगर बात करें तो ए का स्थान है तेरहवा, जबकि बी दाएँ सिरे से पंद्रहवें स्थान पे है। जबकि बी दाएँ सिरे से अगर बात करें तो पंद्रहवें स्थान पे है। ये हो गया हमारा दायां, बायां और दाएँ सिरे से, बाएँ से ए का स्थान है तेरहवां और बी का स्थान है पंद्रहवां। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि इनके बीच, इनके बीच मीन्स ए और बी के बीच में कितने व्यक्ति बैठे हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन को हम लोग इजीली सॉल्व कर सकते हैं। देखिए कन्वेंशनली अगर देखने की कोशिश करें तो ए बाएँ सिरे से तेरह है, मीन्स इधर से चलते चले जाएं एक दो तीन करते हुए, तो ए कितने स्थान पे बैठा हुआ है, तेरहवें स्थान पे, मीन्स तेरह लोग हो गए ए को मिला के। उसी तरह अगर दाएँ सिरे से अगर चलना चालू करें एक दो तीन करते काउंट करते हुए, तो बी कितने स्थान पे बैठा है, पंद्रहवें स्थान पे बैठा हुआ है। इस तरह से ए और बी के दोनों पोजीशंस को ए के बाएँ साइड और बी के दाएँ साइड दोनों को काउंट कर लें तो कुल कितने व्यक्ति बैठे हुए हैं, 28 व्यक्ति बैठे हुए हैं। और हमें इस कतार में कितना दिया गया है, 40, मीन्स 28 के बाद जितने बचे होंगे इन्हीं दोनों के बीच में बैठे होंगे। तो हम लोग इजीली सॉल्व कर सकते हैं इसको। अब क्या कर सकते हैं, इनके बीच के लिए 40 माइनस फोर्टी एट कर सकते हैं, 40 माइनस फोर्टी एट कर सकते हैं, तो हमें इजीली आंसर मिल जाएगा कितना, 12 लोग। तो इस तरह से अगर देखें कि ए और बी के बीच में कुल कितने लोग बैठे हैं तो हमें मिल जाएगा 12 लोग, मतलब 12 व्यक्ति ए और बी के बीच में बैठे हैं, क्योंकि 13 तो इधर बैठ गए, 15 इधर बैठ गए और कुल कितने हैं हमारे पास 40, तो उनके बीच में कितने बैठ गए, 40 माइनस ट्वेंटी एट, और 28 आया कहाँ से, 13 प्लस 15। तो इस टाइप के क्वेश्चन में याद रखिएगा कि अगर ए और बी का पोजीशन दिए गए कुल व्यक्तियों की संख्या से अगर कम है, दिए गए कुल व्यक्तियों की अगर संख्या से कम है तो हम लोग इजीली उनके बीच के कितने लोग बैठे हैं उसको निकाल सकते हैं। चालीस चालीस, अगर ये ट्रिक नहीं है, कन्वेंशनली है, मगर अगर इजीली करना चाहें तो अगर चालीस माइनस कितना, तेरह प्लस पंद्रह, तो हमें मिल जाएगा बारह व्यक्ति। इस तरह से ध्यान रखिएगा कि किन्हीं भी व्यक्ति, सपोज यहाँ पे ए और बी दिया गया है, उनकी पोजीशंस को एडअप करें तो कुल व्यक्तियों की संख्या से अगर कम है तो डायरेक्टली हम लोग निकाल सकते हैं कुल व्यक्तियों की संख्या माइनस पोजीशन को एडअप करके जितने व्यक्ति आएंगे वही इन दोनों के बीच में बैठे होंगे। तो इस तरह के क्वेश्चन को हम लोग ऐसे ही सॉल्व कर सकते हैं। आइए देखते हैं अलग-अलग टाइप्स के और क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट टाइप का था। इसी में आगे बढ़ें, क्वेश्चन दूसरा देखें तो क्वेश्चन दूसरा हमें इस टाइप का है कि साठ व्यक्तियों के एक कतार में, मीन्स फिर से हमें पता है कि बाएं और दाएं सिरे से अगर बात करें, ये दायां और ये बायां, बाएं सिरे और दाएं सिरे से देखें तो कुल कितने हैं, साठ लोग हैं या फिर व्यक्ति हैं। साठ व्यक्ति की एक कतार है जिसमें अजय बाएं सिरे से पच्चीसवें स्थान पे है। बाएं सिरे से अजय की अगर बात करें तो अजय बाएं सिरे से कितने स्थान पे है, पच्चीसवें स्थान पे, पच्चीसवें स्थान पे अजय है। साथ ही साथ अगर देखते हैं दाएं सिरे से रवि का स्थान, तो दाएं सिरे से अगर बात करें रवि का स्थान, तो दाएं सिरे से रवि का स्थान है बीसवां, दाएं सिरे से रवि का स्थान है बीसवां। तो इस तरह से अगर इसमें फिर देखें तो देखिए बीस, पच्चीस और बीस को अगर हम लोग एडअप करें तो हमारे पास आएगा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव, जो कि दी गई कुल व्यक्तियों की संख्या से फोर्टी फाइव क्या है, कम है। तो हमने कहा ही था अभी कि अगर पोजीशंस को एडअप करें दो व्यक्तियों की और उनका एडिशन कुल व्यक्तियों की संख्या से अगर कम हो तो हम लोग डायरेक्टली अजय और रवि के बीच में कितने व्यक्ति बैठे हैं, अजय और रवि के बीच, के बीच बैठे या खड़े जैसे भी हों, बैठे व्यक्तियों की संख्या, व्यक्तियों की संख्या हम लोग इजीली निकाल सकते हैं। कैसे, साठ माइनस पच्चीस प्लस बीस, तो ये कितना हो जाएगा, साठ माइनस इसको एडअप करेंगे तो फोर्टी फाइव, और साठ में से फोर्टी फाइव माइनस कर देंगे तो पंद्रह व्यक्ति।
इस तरह से इस टाइप्स के क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। तो इन अजय और रवि के बीच में कुल कितने व्यक्ति बैठे हैं? पंद्रह व्यक्ति। अगर आप कन्वेंशनली भी अगर जाएं धीरे से तो देखिए यहाँ पे पच्चीस लोग बैठ चुके हैं। बाएं सिरे से काउंट करते चले जाएं हम लोग इस तरह से, तो एक से लेके कितने स्थान पे होगा? पच्चीसवें स्थान पे, और रवि बीसवें स्थान पे। तो टोटल जो बचे होंगे इन्हीं के बीच में ही तो बैठे होंगे, इन्हीं के बीच में ही बैठे होंगे। तो अगर कुल पोजीशंस की अगर एडअप करें तो कुल दी गई हुई व्यक्तियों की संख्या से अगर पोजीशन एडअप करने से अगर उनकी संख्या कम होती है तो डायरेक्टली हम लोग माइनस करके निकाल सकते हैं। आइए देखते हैं कुछ इस तरह से क्वेश्चन जिसमें पोजीशंस को एडअप करने पर कुल व्यक्तियों की संख्या से ज़्यादा हो जाए तो उसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। इस तरह से हमने वन बाय वन देखा इस टाइप्स के क्वेश्चन को सॉल्व करके। अब तीसरा अगर हम लोग देखते हैं, तीसरा क्वेश्चन अगर देखें तो इसमें दिया गया है कि एक पंक्ति में चालीस व्यक्ति खड़े हैं। एक पंक्ति दिया गया है बाएं से दाएं सिरे में, जैसा भी हो, ये बायां और ये दायां, इसमें कुल व्यक्तियों की संख्या है चालीस। चालीस व्यक्ति खड़े हैं। मयंक बाएं सिरे से छब्बीसवें स्थान पे है। मयंक बाएं सिरे से अगर बात करें, मयंक बाएं सिरे से कितने स्थान पे है? छब्बीसवें स्थान पे। और इसी पंक्ति में जयंत दाएं सिरे से, जयंत दाएं सिरे से अगर बात करें तो, तो कितने स्थान पे है? छब्बीसवें स्थान। मयंक बाएं सिरे से छब्बीसवें और जयंत दाएं सिरे से चौबीसवें स्थान पे है। तो देखिए इस तरह से क्वेश्चन को मैं और इजीली करने की कोशिश करूं तो बाएं सिरे से अगर चला जाऊं मैं तो छब्बीस व्यक्ति हो जाएंगे मयंक का स्थान, मयंक का स्थान बाएं सिरे से, मयंक का स्थान अगर इसको मैं काउंट करते चले जाऊं वन टू थ्री करते हुए तो मयंक कितने स्थान पे बैठा हुआ है? छब्बीसवें स्थान पे बैठा हुआ है। और कुल व्यक्तियों की संख्या हमारे पास कितनी है? चालीस। मीन्स और कितने व्यक्ति बैठे होंगे इधर? इधर छब चालीस तो हमारे पास टोटल थे, चालीस व्यक्ति टोटल थे, जिसमें मयंक बाएं सिरे से छब्बीसवें स्थान पे है, तो टोटल कितने बच गए इधर के लिए? चौदह और बैठे होंगे इधर, चौदह लोग और होंगे इस दाएं सिरे से लेके चौदह लोग होंगे। जबकि बोला गया है कि जयंत जो है क्या है, जयंत, जयंत है ये है जयंत, जयंत दाएं सिरे से, जयंत दाएं सिरे से कितने स्थान पे है? चौबीसवें स्थान पे। तो ऑब्वियस है ओवरलैप हो ही रहा होगा, क्योंकि चौदह लोग इधर बचे हैं। मीन्स यहाँ से अगर यहाँ तक अगर काउंट करूँ तो चौदह लोग हैं, जबकि जयंत दाएं सिरे से कितने स्थान पे है? चौबीसवें स्थान पे। तो चौदह तो हो गए, मयंक को फिर अगर काउंट करूँगा मैं तो ये पंद्रह हो जाएगा, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, और ये चौबीसवें स्थान पे होगा चौबीसवें स्थान पे होगा जयंत। इस तरह से अगर इस क्वेश्चन को हम लोग देखें तो जयंत इस दाएं सिरे से, जयंत इस दाएं सिरे से कितने स्थान पे है? चौबीसवें स्थान पे। मीन्स देखिए ये ओवरलैप हो रहा है। तो इस तरह के क्वेश्चन को अगर अब हम अब कन्वेंशनली देखें तो इजीली निकाल सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। मयंक और जयंत के बीच में कुल कितने व्यक्ति बैठे हैं? आठ व्यक्ति बैठे हैं। तो इस तरह से इस क्वेश्चन में अब देखें, पिछले क्वेश्चन में हमने देखा था कि दोनों को कुल व्यक्तियों की संख्या से हम लोग पोजीशंस को माइनस करते थे। कब? जब दोनों की एडअप करने से क्या हो, इनसे कम हो। मगर यहाँ पे देखिए चौबीस, चौबीस और छब्बीस को एडअप करेंगे तो कितना हो जाएगा, चालीस से ज़्यादा ही होगा, ये हो जाएगा पचास व्यक्ति। अगर पोजीशंस पचास है और व्यक्तियों की संख्या चालीस है तो हम लोग क्या कर लेंगे, पोजीशंस से हम लोग माइनस कर लेंगे कुल व्यक्तियों की संख्या में। देखिए चौबीस और छब्बीस को एडअप करें तो पचास, पचास माइनस चालीस, चालीस माइनस और दो करेंगे हम लोग तो टोटल कितने मिल जाएगा, तो चौबीस में दस, दस में और दो माइनस कर देंगे तो एट। अगर ट्रिक बोलो या फिर कन्वेंशनली बोलो। अब ये दो यहाँ पे क्यों माइनस किए, तो देखिए मयंक यहाँ पे काउंट हो गया एक बार और जयंत भी तो काउंट हो रहा है, तो मयंक और जयंत को दोनों को हम लोग हटाएंगे इन व्यक्तियों की संख्या से, तभी तो इनके बीच की संख्या निकलेगी, क्योंकि पचास तो वह व्यक्ति है जिसमें मयंक और जयंत दोनों सम्मिलित हैं, जिसमें से कुल व्यक्तियों की संख्या को हमने माइनस किया तो दस निकला। इस दस में कौन-कौन शामिल है, जयंत और मयंक दोनों शामिल है, इसलिए हमको फिर से कितना माइनस करना पड़ा, दो माइनस करना पड़ा, और हमें आंसर क्या मिला फिर, एट आंसर। तो इस टाइप्स के क्वेश्चन में हम लोग देखेंगे कि अगर दिया गया पोजीशन कुल व्यक्तियों की संख्या से अगर ज़्यादा होते रहे तो पोजीशंस को ऐड करके हम लोग कुल व्यक्तियों की संख्या को माइनस करेंगे और उसमें और दो भी माइनस करेंगे। क्यों? क्योंकि वो दो बार काउंट हो रहे हैं, मयंक और जयंत दोनों को हमने काउंट कर चुके हैं इसमें, इसलिए हम लोग उसको भी हटा देंगे, जिससे इनके बीच में कुल कितने व्यक्ति बैठे हैं वो हमें मिल जाएगा। इसलिए आशा करता हूँ यह क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। आइए इसी टाइप के एक और क्वेश्चन देखते हैं, जिससे अगर क्लियर ना हुआ हो तो आपको और क्लियर हो जाएगा। देखिए फिर से अगर चौथा क्वेश्चन देखें इसी टाइप का, तो 50 व्यक्तियों के कतार में रोहन बाएं से दाएं की अगर बात करें, ये दायां और ये बायां में कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी, 50 व्यक्ति। 50 व्यक्तियों की एक कतार में रोहन दाएं सिरे से, मीन्स रोहन किधर है, रोहन दाएं सिरे से, रोहन दाएं सिरे से, ये है रोहन, रोहन दाएं सिरे से कितने स्थान पे बैठा हुआ है, इकतीसवें स्थान पे बैठा हुआ है।
इकतीसवें स्थान पे बैठा हुआ है, जबकि पीयूष बाएं सिरे से कितने स्थान पे बैठा हुआ है, पच्चीसवें स्थान पे बैठा हुआ है। तो देखिए एडअप करके देखिए, इकतीस और पच्चीस को हम लोग एडअप कर दें तो हो जाएगा फिफ्टी सिक्स। फिफ्टी सिक्स पोजीशंस को एडअप करने से कुल व्यक्तियों की संख्या से ज़्यादा हो रहा है। तो ट्रिकी वाइज अगर सॉल्व करना चाहें हम लोग तो इजीली इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, इसको सॉल्व कर सकते हैं। टोटल कितना, छप्पन व्यक्ति, और उसमें कितना माइनस करना है हमको, पचास, और फिर अगेन दो माइनस करना है क्योंकि रोहन और पीयूष को हम लोग दो बार एडअप करेंगे तो इसमें आ जाएगा चार, और चार में से सपोज छः आ जाएगा, छः से दो माइनस करेंगे तो कितने व्यक्ति, चार व्यक्ति। मीन्स रोहन और पीयूष के बीच में कितने व्यक्ति बैठे होंगे, चार व्यक्ति। अब देखिए इसको कन्वेंशनली करने की कोशिश करें, रोहन दाएं सिरे से इकतीसवें स्थान पर बैठ चुका है और टोटल व्यक्तियों की संख्या हमारे पास कितनी है, पचास। तो पचास में से अगर इकतीस को अगर माइनस कर देते हैं तो हमारे पास कितना व्यक्ति बढ़ जाएगा, उन्नीस व्यक्ति। रोहन के बाएं सिरे पे और कितने व्यक्ति बचे होंगे दाएं तक जाने से, उन्नीस व्यक्ति बचे होंगे। जबकि बोला गया है कि अब पीयूष, जो कि पीयूष बाएं सिरे से कितने स्थान पे है, पच्चीसवें स्थान पे, तो उन्नीस तो इधर हो जाएगा। फिर रोहन को गिनेंगे हम लोग, उन्नीस के बाद बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस और ये पच्चीस, ये हो जाएगा हमारा पीयूष। पीयूष बैठा होगा इधर से, किधर से, बाएं सिरे से, बाएं सिरे से पीयूष का स्थान होगा। तो इनके बीच में कुल कितने व्यक्ति बैठे हैं, देखिए काउंट करके, एक, दो, तीन और एक चार। तो इजीली इस टाइप्स के क्वेश्चन को हम लोग ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। आशा है आप मेरे साथ शुरू से लेकर लास्ट तक बने होंगे तो इस टाइप्स के क्वेश्चन को आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे और इस तरह के क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं।